नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज फिर आपका इस नए वीडियो में। एंड आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव ज़रूर कर रहे होंगे। सो, दोस्तों अपना चल रहा है एप्रिलिया का Restoration. अब ये जो सीरीज़ है दोस्तों, इसके सात पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं, जिसमें हमने इसके mechanical issues, electric issues, suspension से रिलेटेड इश्यूज, इसके अंदर हमने परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट इंस्टॉल किया और इसके अंदर हमने के एन एन का परफॉर्मेंस एयर फिल्टर इंस्टॉल किया। तो ये सब करने के पीछे पर्पज़ ये है कि इसको बनाना है one of the best Aprilia available in India. दूसरी जो चीज़ है दोस्तों वो है in terms of looks and in terms of performance, दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना के इसको बेस्ट बनाना है। अभी बात आती है दोस्तों इसके लुक्स की। लुक्स के मामले में ये वैसे ही बहुत खूबसूरत लगती थी, बट पिछला पार्ट अगर आपने इस सीरीज़ का देखा है तो उसमें हमने इसका पेंटिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया था। इसको डी असेंबल हमने किया है, डिसअसेंबल पूरा खोल के। एंड अभी दोस्तों आज की वीडियो में हम करने वाले हैं इसके पार्ट्स को सेंड एंड पेंट, तो स्टिकरिंग उतारने वाले हैं। सो वो सारी चीज़ें अगर आप देखना चाहते हैं प्लीज़ वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। और एक रिक्वेस्ट है आपसे, इस सीरीज़ को बहुत कम प्यार मिल रहा है आप लोगों की तरफ से। अगर मैं बोलूँ एवरेज नियर अबाउट मेरे सिक्स थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हैं और एवरेज इस सीरीज़ की वीडियो पे पचास साठ सत्तर अस्सी व्यूज़ आ रहे हैं। तो अगर आपको बाइक से या फिर स्कूटी से या ऑटोमोबाइल से मोहब्बत है तो प्लीज़ वीडियोज़ को शेयर करिए, क्योंकि एक्चुअल में मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ एंड मेहनत के साथ साथ टाइम जा रहा है, एक्सपेंसेस लग रहे हैं। सो अगर आप लोगों का थोड़ा सपोर्ट मिलेगा तो बहुत अच्छा होगा। साथ ही अपना चल रहा है 365 डेज 365 Videos का चैलेंज भी, जिसमें हम एवरी डे इवनिंग में पाँच बजे एक ऐसा ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लेके आते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए मैं करता हूँ प्रोसेस अपना स्टार्ट। आप लोग अगर इन फ्यूचर ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। आपके ओपिनियंस के लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। साथ ही अगर एक्स्ट्रा बातचीत चाहते हैं आप या कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो मैं मिल जाऊंगा आपको इंस्टाग्राम के ऊपर भी। हमारी इंस्टाग्राम फैमिली नियर अबाउट 4000 फॉल की है। सो अगर आप ज्वाइन होते हैं तो फैमिली बढ़ेगी, हम सब के लिए अच्छा होगा। सो मैं स्टार्ट करता हूँ। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे इंस्टाग्राम का, टेलीग्राम पे भी अपना ग्रुप है उसका भी, हंटर ओनर्स का। So I owned a Hunter also जो उधर खड़ी हुई है, उसका भी कुछ ना कुछ करेंगे हम, बड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसमें इन फ्यूचर। बाकी फ़िलहाल ये सीरीज़ जो है मेरे लिए ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, because ये करना एक बहुत बड़ा रिस्क लेने के बराबर है, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत फर्जाइल हैं, सारी बॉडी की फिटिंग्स बहुत फर्जाइल हैं। बाइक में इजी होता है, आपने खोला निकाला पेंट कर दिया, लेकिन इसमें चीज़ें एक्चुअल में बहुत उलझी हुई हैं। तो उन उलझी हुई चीज़ों को सुलझाते हैं और अपना प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले हमने ये जो आप देख रहे हैं पैनल, इनके ऊपर स्टिकर्स थे स्टॉक, उनको हमने रिमूव किया सबसे पहले हीट गन की मदद से। हीट गन की मदद से जब आप स्टिकर को निकालते हैं तो वो ईजिली निकल जाता है। और ये जो फ्रेम है पूरा, ये जो बॉडी है, ये प्लास्टिक से बनी हुई है एंड इसका जो प्लास्टिक है उसकी भी क्वालिटी कुछ बहुत ज़्यादा अप टू द मार्क नहीं है। मैं ये नहीं कह सकता कि ए बी एस क्वालिटी का बना हुआ है ये। तो हमने बड़ी बारीकी से, बड़े अच्छे से, बड़े प्यार से सारी प्लास्टिक पे से स्टिकर्स को रिमूव किया हीट गन बार बार लगा के। एंड बड़ा दुख हो रहा था ये करते हुए दोस्तों, क्योंकि इसके स्टिकर्स बहुत खूबसूरत लगते हैं। एंड मैंने फ़र्स्ट टाइम एप्रीलिया को 2016 में गोवा में देखा था सेम चीज़ों के साथ में, तभी मेरे को देखते ही ये अच्छी लग गई थी। एंड जब मैंने 2017 में इसे लेने का प्लान बनाया तो इसका S R one fifty race variant आ गया था, जो कि मैं ओन करता हूँ, जिसके ऊपर हम अभी स्टिकर निकाल रहे हैं जिसके। तो थोड़ा पेनफुल था बट किया, क्योंकि जब आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो आपको चीज़ों को रिप्लेस तो करना ही पड़ता है। एंड लाइफ का यही फार्मूला भी है कि if you want something better so आपको हार्ड वर्क एंड पेन वो फेस करना पड़ता है। तो ये मेरे लिए <laughs> बहुत मुश्किल था, बट चलिए अच्छे से हो गया। अब सबसे पहले दोस्तों हमने सेंड किया इसका जो हेड है, या जो मैं बोलूँ वाइज़र है, उसको हमने सेंड किया, क्योंकि उसके ऊपर स्टिकर्स थे, गम लगा हुआ था एंड प्लेन प्लास्टिक है, पेंट बैठेगा नहीं बैठेगा। तो सैंडिंग करने से क्या है कि जो गम है, एडिसिव लगा हुआ है स्टिकर्स का, वो निकल जाएगा। दूसरा, थोड़ा सा रफनेस दिखाई देगा। रफनेस अगर होगा तो पेंट हमारा इजीली बैठ पाएगा उसके ऊपर। तो रफ करने के बाद दूसरा जो पार्ट जो हमने रफ किया दोस्तों, वो था इसका कैरियर, इसे बोल सकते हैं हम, या ग्रैब हैंडल बोल सकते हैं, या ग्रैब रेल बोल सकते हैं। इसको हमने सेंड किया। वैसे तो ये ब्लैक ही है, बट इसके ऊपर माइनर स्क्रैचेस दिखाई देते हैं। तो जब हम पूरा Restoration कर ही रहे हैं तो ये छोटी सी चीज़ को क्यों छोड़ना। तो हमने इसके ऊपर भी सैंड पेपर अप्लाई किया, हंड्रेड, वन थाउजेंड ग्रेड का। सैंडिंग के बाद ये भी थोड़ा रफ हो जाएगा, पेंट अच्छे से बैठ पाएगा। इसके बाद में दोस्तों जो हमारा थर्ड पार्ट है, दैट इज़ हमारा एग्जॉस्ट। ये जो है दोस्तों ये सबसे मेजर पार्ट भी है, क्योंकि एग्जॉस्ट के ऊपर होगा हीट रेजिस्टेंस पेंट, जो कि गर्मी को अब्जॉर्ब कर सके और हीट होने के बाद वो पेंट पील ऑफ ना हो। तो अभी एग्जॉस्ट के ऊपर रस्टिंग थी, क्योंकि 2017 से आज 2024 है, तो नियर अबाउट सात साल तो हो गए हैं इसे। तो फर्स्ट टाइम ये खुल रहा है, हमने खोल के इसे निकाला है, तो हमने इसको सैंड किया अच्छे से। अब दोस्तों जो हमारा फोर्थ पार्ट बचता है, दैट इज़ प्लास्टिक का पार्ट है वो। एंड ये जो पार्ट है दोस्तों, ये भी कहीं ना कहीं हीट, इसके हीट के एनवायरनमेंट में ही ये रहता है, इंजन का पार्ट है ये, लेकिन है प्लास्टिक का, ए बी एस मटेरियल का प्लास्टिक है, नॉन पेंटेड। इसको भी हम सैंड कर रहे हैं। इसको सैंड पे करने के पीछे रीज़न ये है, पहले मैंने सोचा था कि इसको हाइड्रो डिप हम करवा लेंगे कार्बन फाइबर में, बट फिर ईजीली अवेलेबल नहीं है मेरे नज़दीक में हाइड्रोडिप, सो इसलिए हमने ये प्लान ड्रॉप किया कि हम इसको ब्लैक ही पेंट करेंगे एंड हीट रेजिस्टेंट पेंट या फिर हम अक्रेलिक पेंट इसके ऊपर यूज़ करेंगे। सो इसको भी हमने सेंड कर लिया है, थोड़ा सा रफ़ हो गया है ये, एंड रफ़ होने के बाद में अब इसके ऊपर पेंट अच्छे से बैठ पाएगा। सो, दोस्तों ये हैं वो तीनों पार्ट। अब सैंडिंग का प्रोसेस, सारी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद में हमने इसे आइसोप्रोपिल अल्कोहल से क्लीन कर लिया है, प्रॉपर इसको ड्राई कर लिया है, क्योंकि हमने जो सैंडिंग की थी वो वाटर बेस्ड सैंडिंग थी, तो उसका कहीं ना कहीं पानी या कोई एडेसिव या गम या ग्लू कहीं लगा रह जाता या डस्ट, तो पेंट अच्छे से नहीं बैठता। तो हमने ये सैंडिंग करने के बाद इनको अच्छे से क्लीन कर लिया है आइसोप्रोपिल अल्कोहल से। एक बार आ, मेरे कैमरामैन प्लीज़ आप नज़दीक आके एक बार दिखा दीजिए। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये रफ़ हो गया है अच्छे से। अब आ, ये इसके ऊपर पेंट अच्छे से बैठ जाएगा। ये भी इधर रफ़ हो गया है, ये जो एरिया है ये भी रफ़ हो गया है। तो अभी और ये जो एग्जॉस्ट है इसके ऊपर से भी जो रस्टिंग है वो प्रॉपरली निकल गई है। तो अब हम इनके ऊपर पेंट का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं एंड उम्मीद यही है कि पेंट अच्छा बैठेगा एंड ओवरऑल रिजल्ट्स बहुत शानदार निकल के आएंगे, क्योंकि बहुत मेहनत एंड बहुत टाइम, बहुत पैसा मैं ये Restoration series में लगा रहा हूँ, बट आप लोगों का प्यार नहीं मिल रहा। सो अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, शेयर करिए फ्रेंड सर्कल में एंड आई होप ये पूरा सीरीज़ पसंद आएगा। तो अभी पेंट स्टार्ट करते हैं दोस्तों।